चार करुण रस। करुण रस वहां उपस्थित होता है जहां पर किसी अनिष्ट, किसी के निधन अथवा प्रेम पात्र के चिरवियोग के कारण शोक भाव उत्पन्न होता है। शास्त्र के अनुसार शोक नामक स्थायी भाव अपने अनुकूल विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों के संयोग से अभिव्यक्त होकर जब आस्वाद के योग्य बन जाता है तब वह करुण रस में परिणत हो जाता है। प्रियजन का वियोग, खोया ऐश्वर्य, दरिद्रता, दुखपूर्ण परिस्थितियां आदि आलंबन है। प्रिय व्यक्ति की वस्तुएं, यश एवं गुण कथन, संकटपूर्ण परिस्थितियां आदि उद्दीपन विभाव है। करुणरस का अनुभाव रोना, जमीन पर गिरना, प्रलाप करना, छाती पीटना, आंसू बहाना, छटपटाना आदि है। निर्वेद, मोह, जड़ता, अनु, ग्लानि, चिंता, स्मृति, विषाद, मरण, स्नेह, घृणा, दैन्य आदि संचारी भाव इसके अंतर्गत आते हैं। भवभूति का मानना है कि करुण ही एकमात्र ऐसा रस है जिससे सहृदय पाठक सर्वाधिक संबंध स्थापित करता है। जैसे रामचरितमानस में दशरथ के निधन के वर्णन द्वारा करुण रस की चरम स्थिति का वर्णन किया गया है। उदाहरणार्थ, राम राम कही राम कही राम राम कही राम, तनु परिहरी रघुबर बिरह राव गयो सुरधाया। आधुनिक कवियों के द्वारा करुण रस के अंतर्गत दरिद्रता एवं सामाजिक दुख शोक आदि का वर्णन अधिक किया गया है। सूर्यकांत त्रिपाठी निरालाकृत उत्साह शीर्षक कविता में व्याकुल जनमानस का वर्णन करते हुए बादलों को करुणा प्रवाहित करते हुए बरसने का वर्णन किया गया है। विकल विकल उन्मन थे उन्मन, विश्व के निदाघ के सकल जन, आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन, तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो, बादल गरजो। सूर्यकांत त्रिपाठी निरालाकृत उत्साह क्षितिज भाग दो। इसी प्रकार कुछ अन्य उदाहरण भी हैं जिनमें समाज का कारुणिक दृश्य प्रदर्शित करते हुए करुण रस का हृदयहारी वर्णन किया गया है। पर दुनिया की हजारों सड़कों से गुजरते हुए बच्चे, बहुत छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं। राजेश जोशी कृत बच्चे काम पर जा रहे हैं, क्षितिज भाग एक। काली तू रजनी भी काली, शासन की करनी भी काली, काली लहर कल्पना काली, मेरी काल कोठरी काली। माखनलाल चतुर्वेदी कृत केदी और कोकिल क्षितिज भाग एक। करुण रस का एक अन्य उदाहरण है। करी विलाप सब रोबही रानी, महाविपति किमी जाय बखानी, सुनी विलाप दुखद दुख लागा, धीरज छू कर धीरज भागा। इसमें रानियां आश्रय, राजा दशरथ की मृत्यु की सूचना उद्दीपन है। आंसू बहाना, रोना, विलाप करना, अनुभाव और विषाद, दैन्य, बेहोशी आदि संचारी भाव हैं। अभी तो मुकुट बंधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी न थे लाज के बोल, खिले भी न चुंबन शून्य कपोल, हाय रुक गया यही संसार, बिना सिंदूर अंगार।